इंदौर के चिड़ियाघर से सनसनीखेज खबर कल सामने आई है। चिड़ियाघर में बुरहानपुर से लाया गया तेंदुआ भाग निकला है, जो कि 36 घंटों के बाद भी कहीं नजर नहीं आया है। इसको लेकर चिड़ियाघर सहित वन विभाग की टीम क्षेत्र में सर्चिंग कर रही है। एहतियातन तौर पर चिड़ियाघर को दर्शकों के लिए बंद कर दिया गया है, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि चिड़ियाघर के आसपास घनी बस्तियां और कॉलोनी है। खबर फैलने से आसपास दहशत का माहौल हो सकता है। ये कोई पहला मामला नहीं जब कोई जानवर इस तरह से पिंजरे से भाग निकला है। इससे पहले भी कई जानवर चिड़ियाघर से भागे हैं। पहले बंदर और मादा शेर के भागने के मामले भी हो चुके हैं, लेकिन इस बार मामला गंभीर है। अब की बार एक तेंदुआ चिड़ियाघर से लापता हो गया है। हालांकि चिड़ियाघर व वन विभाग की टीम पूरे क्षेत्र में सर्चिंग कर रही है, लेकिन तेंदुए का कहीं पता नहीं चल रहा है। चिंता की बात यह है कि चिड़ियाघर के आसपास रहवासी इलाका है और तेंदुआ कभी भी किसी पर हमला कर सकता है। फिलहाल चिड़ियाघर प्रबंधन ने दर्शकों का प्रवेश बंद कर दिया है, लेकिन इससे परेशानी खत्म नहीं हो जाती। बताया जा रहा है कि जो तेंदुआ गायब हुआ है बुरहानपुर के नेपानगर से लाया गया था। फिलहाल चिड़ियाघर प्रबंधन ने पूरे मामले पर संशय जताया है। हालांकि सीसीटीवी फुटेज में तेंदुए की परछाई की बात भी की जा रही है। अब तक तेंदुआ जू से भागकर किस ओर गया है, इस बारे में ज्यादा जानकारी नहीं मिल सकी है। बताया जा रहा है कि तेंदुए को बुधवार रात को ही नेपानगर से उपचार के लिए लाया गया था और वन विभाग का एक कर्मचारी इस वाहन के साथ रात भर वहीं मौजूद था, क्योंकि रात में इंदौर जू के ज्यादातर कर्मचारी जा चुके थे। पिंजरा कपड़े से ढका था, इसलिए जू प्रभारी डॉक्टर उत्तम यादव और यहाँ के कर्मचारियों ने ये देखने की जहमत नहीं की कि पिंजरे में तेंदुआ है भी या नहीं। सुबह जब पिंजरे को खोलकर देखा गया तो तेंदुआ पिंजरे से गायब था। इस बात की जानकारी नहीं मिल पा रही है कि तेंदुआ रास्ते में ही पिंजरे से निकल गया या इंदौर जू से बाहर निकला है। वहीं इंदौर जू प्रभारी डॉक्टर उत्तम यादव ने बताया कि गुरुवार सुबह जू में तेंदुए को सर्च किया गया, लेकिन कहीं भी तेंदुए का पता नहीं चला और न ही उसके कोई निशान मिले। उन्होंने बताया कि जिस स्थान पर तेंदुए के पिंजरे को रखा गया था, उसके पास लगे सीसीटीवी कैमरे बारिश के कारण काम नहीं कर रहे थे, लेकिन जू में अन्य स्थानों पर लगे सीसीटीवी फुटेज में एक काली छाया दिखाई दे रही है, जिससे ये स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि ये तेंदुआ है या बिल्ली जैसा कोई अन्य जानवर। डॉक्टर उत्तम यादव ने कहा कि जिस पिंजरे में नेपानगर से तेंदुए को लाया गया था वो टूटा हुआ पाया गया है। हो सकता है कि रास्ते में ही तेंदुआ निकलकर भाग गया हो। डॉक्टर यादव ने कहा कि ये तेंदुए का आठ महीने का छोटा बच्चा है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है।
अभी हम लोगों का सर्चिंग अभियान चल रहा है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की टीम भी है और हमारी ज़ू की टीम भी है। हम लोग सब साथ मिल के लगे हुए हैं और उसको अगर ज़ू में होगा तो निश्चित रूप से हम लोग उसको ट्रैप करेंगे और इसी का सर्चिंग अभियान चल रहा है कि कहीं उसका लोकेशन मिल जाए। फिलहाल हम लोग सभी सुबह पाँच बजे से लगे, अभी तक उसकी कहीं लोकेशन मिली नहीं है। सीसीटीवी कैमरा में ज़रूर कहीं ना कहीं उसकी परछाई इस तरह की दिखी है, लेकिन अभी भी कंफर्म नहीं किया जा सकता है, क्योंकि जब तक उसकी पूरी बॉडी के जो पैटर्न है, उसका कलर पैटर्न, ये सब चीज़ें नोट अगर सामने नहीं आती तब तक एकदम क्लियरली कहना ठीक नहीं, लेकिन फिर भी जो आकृति या जो उसकी नज़र आ रही है वो कहीं ना कहीं इस तरह की ओर इशारा जरूर कर रही थी। इसीलिए हम लोगों ने इतना गंभीरता से सर्च अभियान चला रखा है। अभी नाले की तरफ हमारा मूवमेंट है, नाले की तरफ अप स्ट्रीम हम लोग जा रहे हैं और नाले की दूसरी साइड भी सर्च करेंगे। जिन जिन एरिया में अभी हम लोगों ने सुबह सर्च किया वो इस बार अभी फिर से उसका दोबारा तिबारा फिर सर्च करेंगे। लगातार हमारा सर्चिंग अभियान चलेगा जब तक कि वो ट्रेस नहीं हो जाता।
कितने
सर
किसी जानवर
महीने का है ये और कहाँ
और कहाँ से लाया गया था?
आदि के छः महीने का बुरहानपुर से इसको लेके आए थे और यहीं उसको जो पिछले पैरों में तकलीफ थी उसी के इलाज के लिए लाए थे।
ठीक है।
किसी जानवर के घायल होने की भी सूचना है सर।
नहीं, बिल्कुल नहीं, किसी को कोई छोटा बच्चा है वो किसी को हार्म नहीं करेगा।
तो सर क्या अभी तक ये कंफर्म नहीं है क्या कि वो है कि नहीं आज में? कि सिर्फ अपन एक परछाई की
हाँ, वो वो बहुत सारे संशय है। ये स्थिति तभी क्लियर होगी और मैं भी तभी कहने की स्थिति में आ पाऊँगा जब तक कि वो सामने हमारे न, मेरी नज़रों के सामने ना आ जाता।
अभी सुरक्षा के एहतियात के।
यह सुरक्षा के तौर पर हम लोग सारे स्टेप्स ले रहे हैं और उसी का सर्चिंग अभियान भी चल रहा है।